जिन्दाबाद, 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 मुख्मंद्री जिन्दाबाद, हेमल फोरें जिन्दाबाद, आज बहुत इस सरकार को आप हाद बेग करना चाहते हैं जिन्दाबाद, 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 जिन्दाबाद क्या मिला आप लोग कौन है और लगातार हम लोग के साथ सरकार से समझोता हुआ था और उस समझोता है कि नुसरा लगातार केबिनेट हो रहा था लेकिन केबिनेट में एप लागू नहीं हो रहा था आज हम लोग को लग रहा था कि आज यंतिम केबिनेट हो रहा है और इसमे बीच तारिक को जो अंदोलोन किये थे उसमें हम लोगों ने सारा मुद्दा को छोड़ते हुए ईपीएफ पर केंद्रित हो गये थे और आज हेमन सरकार ने जो एपीएफ का मुद्दा हम लोगों के लिए पारित किया इसके लिए पूरा सहाय का ध्याप संगर्स मोर्चा के 62 सट हजार परिवार की ओर से इनका प्रतिया आभार व्यक्त करते हैं अब और सिर्फ और सिर्फ अगर हम लोगों की लड़ाई रह गई हो वेतनमान तो हम लोग इसकी लड़ाई लड़ते रहेंगे लेकिन आज मैं मानिये मुख मंत्री हैमन स्वारें जी को मानिये सिक्षा म मंत्री बैजनात राम जी को गिरीडी विधायक सुद्वीप सोनु जी को और इनके मंत्री मंदल के तमाम सदस्यों को सहायक द्यापस संगर्श मोर्चा से धेर सारे आभार व्यक्त करते हुए और खासकर आज सुबह सुबह हम लोगोंने कल्पना मैडम से भी भेट किया था किया अपने बड़ी एक बड़ी एक सईयोग पारशियों को इप गुरुब में दिया है इसे जारखन सरकार को राज के तमाम साय के दापकर और से बहुत बहुत धन्यबाद कल्पना सोनु को धन्यबाद चिश्चा मंत्री को धन्यबाद गिरीडी के मानने बिदाए को धन् सबसे पहले राज सरकार के प्रतियावहार राज के 62,000 परिवारों की तरफ से और प्रेस मिडिया को भी बहुत बहुत धन्यबाद और अभार चुकि जितना हम लोगों ने अंदोलन किया है आपने हमारा अंदोलन को कभरेज किया है आप हमारे लड़ाई में कदम से कदम मि जारीएगी अगला सरकाज जिसका अवी बनेगा हम लोग प्रयास करेंगे आप मानिया हमन सोरे इसे बेतरबान इंहों ने वार्या किया है अ हमको उमीद है 162000 परिवारों को उमीद है यहार मढ़ी के अगर सरकार रहेगी तो हम माटी पुत्र पाराशिक चग भी है, यहां एकदम लोकल है, 62 जार लोग जो है, वो एकदम खाटी जार खंडी है, तो जार खंडी को अपना हक मिलना ही चाहिए, और यह राज सरकार से उमिद है, यह सरकार हमको बेतर मान देगी 28 अगस्त को वारता हुआ था, आज लगवग दो महीना होने को है, और एक एपीएफ जो राज सरकार से समझोता हुई थी, वो समझोता लागू नहीं हो रहा था, हम लोग लगातार प्रयासरत थे, यह मामला आखिर फस कहा रहा है, मानिया सिक्षा मंत्री, मानिया मुख मंत्र इसको एपीएफ देने के लिए जो 28 तारी को वारता किये थे, एपीएफ हम लोग को पराप्त हो गया, बेतनमान यह सरकार का वादा है, इस सरकार से ही बेतनमान हमको मिलेगा, ऐसा उमीद है, राज के 62,000 परिवारों की और से आज सरकार को अभार, लेकिन हमारा बेतनमान, मुख मान, बेतनमान, वो हमारा जारी रहेगा, और सरकार से उमीद है, या आगला सरकार बनेगी है मनसुरें जी के लेतरिम में, तब कुर्ण हमको बेतनमाने सरकार देगा, बैजनाज राम जी के परती, अभार, मन्या, सिक्षा मंत्री जी ने, वारता में बोला था, जह मै लागु करवाया राज के 62,000 परिवारों की ओर से उनको बहुत बहुत धन्यबाद बहुत आभार आवार से माननिये मुख मंतरी हमन स्वरें माननिये कलपना स्वरें और सदर विधाया गिरीडी जो लगातार हम लोग के साथ खड़े रहें उनको भी बहुत बहुत धन्वाद इसमें जो नियत है जो नियम है और नियम है यह हुत नियम है इसमें मिर्तियो पर भी लाब है और आपका जो है सो रिटार्मेंट का भी तेनों फाइदा इसमें है और इसलिए हम लोग लगातार परियास में रहे तमाम लोगों को धहिनवाद